नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपको RPF constable के previous year question paper solve करा रहा हूं, जिसमें मैंने आपको चार सेट सॉल्व करा दिए हैं। आज पांचवा सेट आपके लिए लाया हूं, जो हुआ था आपका अट्ठारह एक दो हज़ार उन्नीस की थर्ड शिफ्ट में। जो पांचवा सेट है दोस्तों, आप वीडियो देख तो लेते हो लेकिन इसको ना ही लाइक करते हो ना ही शेयर करते हो। दोस्तों, वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट भी रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो वीडियो को बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी कर दीजिए करें और इसको लाइक भी करना। तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, कोणार्क सूर्य मंदिर डैश में स्थित है। ये स्थित है दोस्तों उड़ीसा में। ये तेरहवीं शताब्दी में तेरहवीं शताब्दी में बनाया गया था। किसके द्वारा? नरसिंहदेव प्रथम के द्वारा। और इसको हम ब्लैक ब्लैक पैगोडा नाम से भी जानते हैं, ब्लैक पैगोडा नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन नंबर चार हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, अमृतसर में प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर निम्नलिखित में से किस सिख गुरु द्वारा पूरा किया गया था? ये पूरा किया गया था दोस्तों गुरु अर्जन देव के द्वारा, और ये बनाया गया था 1904 में। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, एटीएम गैस द्वारा एटीएम गैस द्वारा उपयोग किए जाने वाले डैश को मापने की इकाई है। और दोस्तों दबाव, ऑप्शन नंबर एक सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, कलमकारी चित्रकला का मुख्य केंद्र डैश है। कलमकारी जो चित्रकला है वो है दोस्तों आंध्र प्रदेश की। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, पानी के डैश बनाने के लिए दो हाइड्रोजन अणु ऑक्सीजन के एक अणु से मिलते हैं, ये बनते हैं दो अणु से। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः, नर्मदा सागर परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है आपकी गुजरात में। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, सदाबहार शंकुधारी वृक्ष मुख्य रूप से किस जीवों में पाया जाता है? ये पाया जाता है आपका वन जीवों में। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, भारत का पहला वायसराय कौन था? ये था दोस्तों लॉर्ड कॉर्नवालिस। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, किस अधिनियम ने भारत में दोहरी सरकार को समाप्त किया था? ये किया था भारत सरकार अधिनियम अट्ठारह सौ अट्ठावन ने। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से कौन सा तमिल शास्त्रीय का महाकाव्य है? यह आपका सिलप्पादिकारम ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। ये सबसे पुराना तमिल साहित्य महाकाव्य भी दोस्तों, जिसमें सत्तावन सौ तीस पंक्तियों की जो है एक कविता है। ये तमिल साहित्य का सबसे चमकीला रत्न भी इसको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ब्रिटिश सरकार ने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी को किस नियम से लागू और विनियमित किया था? ये किया था रेगुलेटिंग अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर से। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, आयात पर लगे कर को डैश कहा जाता है। आयात पर जो कर लगता है उसको टैरिफ कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा एक जीवित पौधे का पानी परासरण द्वारा कम होता है और सिकुड़ता है उसे डैश कहा जाता है। उसे कहा जाता है दोस्तों प्लाज्मोलिसिस। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी पर्वतीय श्रृंखला है? ये दोस्तों आपकी, ये आपकी एंडीज, ये हो जाएगी आपकी एंडीज। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। ये विश्व की सबसे लंबी हुई है, जिसका जो एरिया है वो करीब नौ हज़ार किलोमीटर। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक को लोकप्रिय रूप में डैश के नाम से जाना जाता है, जाना जाता है विश्व बैंक के नाम से। ये इस्टेब्लिश हुआ था दोस्तों आपका 1944 में और इसका मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी। ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, मंगल ग्रह के कितने प्राकृतिक उपग्रह हैं? इसके दो प्राकृतिक उपग्रह हैं, डीमोस और फोबोस। इसकी जो खोज की थी दोस्तों वो अमेरिका के खगोल शास्त्री थे औसफ हॉल ने अठारह सौ सत्तावन में की थी। और यह दोस्तों सूर्य से चौथा ग्रह है, यह सौरमंडल का दूसरा सबसे छोटा ग्रह है और सिर्फ बुध से ये बड़ा है, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट में स्थित है। ये स्थित है आपका मुंबई में। ये सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह भी है और ये अरब सागर में स्थित है दोस्तों। ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, किण्वन प्रक्रिया की खोज किसने की? ये की थी लुई पाश्चर ने। कब की थी? अट्ठारह सौ सत्तावन में की थी। और इन्होंने रेबीज का टीका भी बनाया था दोस्तों। किसका? रेबीज का टीका भी बनाया था इन्होंने। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किस वर्ष में आधुनिक ओलंपिक खेलों में जिम्नास्टिक प्रतिस्पर्धा को शामिल किया गया था? ये किया गया था अट्ठारह सौ छियानवे में। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य वाणिज्य बैंकों के मुख्य कार्य के अंतर्गत आता है? यह है आपका जमा स्वीकार करना। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे पुरानी शास्त्रीय नृत्य शैली है? यह है भरतनाट्यम। इसकी उत्पत्ति जो हुई थी दोस्तों तमिलनाडु में हुई थी, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर बाईस, सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को डैश कहा जाता है। इसको कहा जाता है दोस्तों दबाव। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, क्षेत्रफल के मामले में डैश दुनिया का सबसे बड़ा देश है। दुनिया का सबसे बड़ा देश है दोस्तों क्षेत्रफल के मामले में रूस। इसका जो एरिया है वो है करीब सत्रह मिलियन वर्ग किलोमीटर। और इसके बाद आते हैं दोस्तों कनाडा और चीन, कनाडा और चाइना आते हैं दोस्तों इसके बाद। ये बात आप ध्यान रखेंगे। सबसे बड़ा जो है वो रूस है। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, जल निकायों में मेंढकों द्वारा थायरोक्सिन हार्मोन्स के उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? इसमें आवश्यकता होती है दोस्तों आयोडीन की। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, भारत में बायोस्फीयर रिजर्व निम्नलिखित में से कौन सा है? ये आपका सुंदरवन। सुंदरवन जो है विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा भी है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, क्रिकेट में एल बी डब्ल्यू का पूरा नाम क्या है? पूरा अर्थ क्या है? पूरा अर्थ है दोस्तों leg before wicket. Option number एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, वियतनाम की राजधानी कौन सी है? वियतनाम की राजधानी हनोई। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, उपकरण पोमेल हार्स किस खेल से जुड़ा हुआ है? ये जुड़ा है आपका जिम्नास्टिक से। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस, जल जहाजों और पनडुब्बियों को डिजाइन करने में निम्नलिखित में से किस नियम सिद्धांत का उपयोग किया जाता है? इसमें उपयोग किया जाता है दोस्तों आर्किमिडीज सिद्धांत का। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस, सबसे गरीब परिवारों के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सी योजना शुरू की गई? ये की गई थी स्व सहायता समूह। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतीस, पूर्व पश्चिम कॉरिडोर पोरबंदर को डैश से जोड़ता है। ये जोड़ता है पोरबंदर से सिलचर। और जो है हमारा उत्तर दक्षिणी कॉरिडोर ये जोड़ता है आपको श्रीनगर से, श्रीनगर से जोड़ता है कन्याकुमारी को, कन्याकुमारी। जो दोनों कॉरिडोर, दोनों जो कॉरिडोर हैं ये मिलते हैं आपके दोस्तों झांसी में, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, किस देश में 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया जाएगा? ये किया गया था दोस्तों इंग्लैंड में। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, शब्द श्वेतांबर डैश से जुड़ा हुआ है। ये जुड़ा है दोस्तों जैन धर्म से। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस, ऐसी प्रजातियाँ जो केवल कुछ क्षेत्रों में पाई जाती हैं और जो आमतौर पर प्राकृतिक या भौगोलिक बाधाओं के कारण अलग थलग पड़ जाती हैं, वह डैश कहलाती है। वह कहलाती है दोस्तों स्थानिक प्रजातियाँ। क्या कहलाती हैं? स्थानिक प्रजातियाँ। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, वॉलीबॉल खेल में स्पाइक को डैश के नाम से जाना जाता है। ये जाना जाता है स्मैश के नाम से। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, किसे भारत की आज़ादी का पहला युद्ध कहा जाता है? ये कहा जाता है सिपाही विद्रोह को। ये हुआ था दस मई दस मई अट्ठारह सौ सत्तावन को, और जिसको अट्ठारह सौ सत्तावन क्रांति के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, दुनिया में चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? यह दोस्तों दक्षिण अमेरिका। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? ये किया गया था दोस्तों वॉरेन हेस्टिंग को। किसको किया गया था? वॉरेन हेस्टिंग को। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। और ये रहे थे आपके सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ पिचासी पिचासी तक। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, प्रत्येक संसदीय बैठक का पहला घंटा निम्नलिखित में से किसके लिए रखा गया? ये रखा गया दोस्तों प्रश्नकाल के लिए। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, सत्रह सौ पैंसठ से पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास एकमात्र कौन सा अधिकार था? ये था दोस्तों व्यापार का एकमात्र अधिकार। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भारत का संविधान कब लागू हुआ? ये हुआ था छब्बीस जनवरी 1950 को। और ये अपनाया कब गया था? ये स्वीकार किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, केंद्रीय लोक सेवा आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? की गई थी 1926 में। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number forty three, Gelora Bung Karno G B K stadium dash में स्थित है। ये स्थित है आपका इंडोनेशिया में और ये बना था आपका 1960 में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकप्रिय पॉलिस्टर है जिसका उपयोग बोतलें और बर्तन बनाने के लिए किया जाता है? यह आपका पॉलीएथिलीन टेरेफ्थेलेट। ऑप्शन नंबर फोर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्नलिखित में से किसको सार्वजनिक सम्मान पब्लिक गुड्स कहा जाता है? ये कहा जाता है राष्ट्रीय रक्षा को। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, किस वर्ष में पिट का भारत अधिनियम पिट्स इंडिया एक्ट पारित किया गया था? ये किया गया था सत्रह सौ चौरासी को। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, निम्नलिखित में से किस लिपि में पंजाबी भाषा लिखी गई थी? ये लिखी गई थी दोस्तों आपकी गुरुमुखी लिपि में। और ये कब हुई थी दोस्तों? ये सोलह सौ शताब सोलहवीं शताब्दी में दूसरे सिख गुरु गुरु अंगद देव द्वारा मानकीकृत की गई थी दोस्तों। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। Question number forty eight, Kalbelia dash राज्य से यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत है। यह दोस्तों राजस्थान की। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। यह 2010 में शामिल की गई थी, 2010 में शामिल की गई थी। और जो कालबेलिया है ये राजस्थान की एक जनजाति है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसने दीन पनाह नामक शहर की नींव रखी लेकिन वह इसे पूरा नहीं कर सका? ये रखे थे दोस्तों हुमायूं ने, जिनकी मृत्यु पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हो गई थी भवन की सीढ़ियों से फिसलकर। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, हड़प्पा वासियों द्वारा निम्नलिखित में से किस भवन निर्माण सामग्री उपयोग किया गया था? मतलब जो हड़प्पा वासी थे उनके जो भवन बने हुए थे उनमें किस प्रकार की ईंटों का प्रयोग किया गया था? उसमें प्रयोग किया गया था दोस्तों तप्त मिट्टी की ईंटों का। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ज़रूर कर लेना। दोस्तों वीडियो को आप शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching, thank you.